Student, how are you all? I hope you all are well. Welcome to online mathematics Sohan Sir classes. आप सभी का MATHEMATICS SOHAN SIR classes. अब हम डिस्कस करेंगे class 8 exercise 3.3 question number 9 से। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, ये आपके पास डायग्राम्स दे रखे हैं। In the above figure R I S K and C L U E are parallelogram, find value of X. अगर ये पैरेललोग्राम दे रखे हैं तो हमने एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। अब देखो यहाँ पे ये जो एंगल है, मैं आपको बता दूं जो पैरेललोग्राम होते हैं या कोई दो साइड है, जैसे ये साइड है पैरेलल है और ये साइड इसके पैरेलल है, तो ये जो एंगल्स होते हैं पैरेलल लाइन को जो दूसरी लाइन ज्वाइन करवाती है उसको ट्रांसवर्सल लाइन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ट्रांसवर्सल लाइन भी बोला जाता है। ट्रांसवर्सल लाइन, जैसे ये सपोज हमारे पास यहाँ पे दे रखा है आर आई एस और ई, जो ये आई एस का एंगल का जो सम होगा इनको एडजेसेंट एंगल बोला जाएगा, या ट्रांसवर्सल लाइन पे जो बेस पे बने होते हैं एंगल उनका सम 180 डिग्री होता है। तो ये एंगल और ये एंगल दोनों का सम कितना होगा? 180 डिग्री। सेकंड वन देखो, जो एंगल हमारा आर के एस है कितना गिवन है? 120। तो जो एंगल हमारा आर आई एस होगा वो इक्वल होगा आर के एस के। क्यों? Internal opposite angle of parallelogram. Parallelogram के इंटरनल अपोजिट एंगल क्या होंगे? इक्वल होंगे। तो ये एंगल भी हमारा कितना आ जाएगा? 120 डिग्री का। जब ये 120 डिग्री का आ जाएगा तो ये एस कितने डिग्री का आ जाएगा? यानी कि angle R I S is equal to 120 degree and sum of R I S plus angle K S I is equal to 180 degree. Transverse, same transverse line base angle, यानी इनके जो एंगल्स हैं उनकी ट्रांसवर्सल जो बेस लाइन है वो सेम है, या इनके एडजेसेंट एंगल का सम कितना है? 180 डिग्री है। तो ये 120 का आ गया। अगर ये 120 का आ गया तो हमारे पास जो एस एंगल है वो कितने डिग्री का आ जाएगा? ये प्लस के साइड में आके माइनस के हो जाएंगे, यानी कि एस एंगल आ जाएगा हमारा 60 डिग्री का। और जो एंगल ई है तो इसका अपोजिट एंगल है, यानी कि angle E is equal to angle L.
Internal opposite angle of parallelogram. तो एंगल ई कितने का हो गया, 70 डिग्री का। देखो अब ये क्या बन रही है, ट्रायंगल बन रही है स्मॉल ट्रायंगल के, तो ट्रायंगल एंगल की प्रॉपर्टी लगा देंगे, यानी कि angle E plus angle S plus X degree is equal to 180 degree होना चाहिए। एक 60 डिग्री, दूसरा 70 डिग्री, तो एक्स डिग्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये 180 डिग्री है, यानी कि 180 डिग्री 60 प्लस 30 इस साइड में आके माइनस हो जाएगा एक्स डिग्री, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 50 डिग्री। ओके स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, explain how the figure is trapezium. ये फिगर कैसे ट्रेपिज्म है, which of its two side are parallel, जिसकी दो साइड पैरेलल है। पैरेलल है मतलब क्या है, अब जो एंगल एम है, एंगल जो हमारा एम है प्लस एंगल जो एल है, क्या ये 180 डिग्री आ रहा है? एंगल एम कितना है 100 डिग्री और एंगल एल कितना है 80 डिग्री, तो ये वैल्यू कितनी आ गई 180 डिग्री। तो ये क्या हो गए, angle M and angle L on the same transversal line, same transversal line पे, क्योंकि इनका सेम ट्रांसवर्सल लाइन पे इनका सम 180 डिग्री है। देन जो एन एम है वो पैरेलल किसकी हो जाएगी, के एल के। So N M L K is a parallelogram. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11, एंगल एम ये दे रखा है, जैसे ए बी अगर पैरेलल डी सी के, अगर ए बी डी सी के पैरेलल है तो एंगल सी क्या हो जाएगा, सेम ट्रांसवर्सल लाइन पे है तो angle B plus angle C कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। अगर ये 180 डिग्री होना चाहिए तो एंगल बी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 120 डिग्री, तो एंगल सी हमने फाइंड करना है। एंगल सी कितना हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस के 120 डिग्री, यानी कि एंगल सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 60 degree. Okay student, now question 12। 12 में देखिए हमने क्या फाइंड करना है, सेम ट्रांसवर्सल लाइन होने की वजह से एंगल पी कितना आ जाएगा, 50 डिग्री। एंगल पी कितना आ जाएगा, 50 डिग्री। तो एक quadrilateral है, quadrilateral के सभी एंगल का सम कितना होता है 360 डिग्री, तो उसमें से 50 माइनस कर दो, एस की वैल्यू आ जाएगी। क्या ये वैसे भी एक ट्रांसवर्सल लाइन पे है तो ये 90 डिग्री, ये भी हमारा 90 डिग्री पे आ जाएगा। ट्राई योरसेल्फ, क्वेश्चन 12 हो जाएगा। और स्टूडेंट आपको क्लास कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है, कुछ पार्ट कई बार ये कैमरे में सामने नहीं आ पाता, तो जो चीज़ आपका छूट जाता है कमेंट्स बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। ओके स्टूडेंट, कोई डाउट है तो क्यूरीज अपनी कमेंट्स बॉक्स के ज़रिए आप ले सकते हैं। और साथ साथ में आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you, take care.